अब मूवी से कुछ ज्यादा ही एक्सपेक्टेशन कर लेना, भाई साहब ये हमारी ही गलती होती है, क्योंकि यार हम बहुत ज्यादा हाई उम्मीदें लगा लेते हैं कि यार ये मूवी तो भाई अलग ही लेवल पे जाने वाली है। खैर जब उस लेवल पे नहीं जाती है फिर हमें ही बुरा लगने लग जाता है। तो आज के इस वीडियो में चर्चा करेंगे पुष्पा मूवी यानी पुष्पा के फर्स्ट पार्ट के बारे में। तकरीबन इसकी लेंथ तीन घंटे के आसपास है और जब ये मूवी का ट्रेलर आया था तब से काफी ज्यादा एक्साइटेड था, मतलब अंदर से मैं मचल रहा था कब आएगी कब आएगी कब आएगी ये मूवी, तब से मतलब इस मूवी को देखना चाह रहा था। और एक चीज और, अब इस मूवी में Allu Arjun सर एक मतलब जो मारते हैं विलन्स को, तो मतलब या गुंडे को जब मारते हैं तो एक तरीके का वो स्टाइल करते हैं, वो ऐसे वाला, यहाँ से ऐसे, देखो ये ये मैं भी करता हूँ, मैंने वहां से कॉपी नहीं किया, रीजन अपना अलग है। मेरा क्या है कि यहाँ से ना जो ये बीएड है वो इस साइड ज्यादा होती है, मतलब इस साइड ग्रो ज्यादा होती है, आ, मतलब तिरछी तिरछी जाती है, तो मैं इसको इस साइड करता रहता हूँ। मैंने कहा इस साइड हो जाए, तो मेरा कॉपी नहीं है, मेरा ओरिजिनल वाला है भाई, मतलब मेरी तो प्रॉब्लम होती है, मैं इस साइड करता हूँ। मैं क्यों बता रहा हूँ, फिर भी ऐसे ही मतलब थोड़ा सा अच्छा सा लगा कि अपनों की भी चीजें चल रही हैं, मेरी कॉपी नहीं की उन्होंने ना मैंने उनकी की है, जस्ट मिल गए यार चीजें। तो खैर इसी तरीके से कुछ चीजें मिलती हुई मिलेंगी इसके अंदर केजीएफ से। देखो केजीएफ को ऊपरी तौर पर बात करूं तो देखो दोनों ही हीरो के पास उनके बाप नहीं है, दोनों ही अपने अपने क्षेत्र में राज करना चाहते हैं, एक गोल्ड के अंदर और एक लकड़ियों के अंदर, लाल चंदन की लकड़ियां होती हैं उसके ऊपर राज करना चाहते हैं। तो ये थोड़ी बहुत सिमिलैरिटीज है मूवी के अंदर। तो पुष्पा मूवी है उसके फर्स्ट पार्ट के अंदर राइजिंग यानी उत्थान दिखाया गया है कि भी कैसे पुष्पा जो है वो एक तरीके से सामने आता है सबके और सबको मार मार कर अपना मतलब गुंडा बनता है या फिर कहीं कि सबका ही राजा बनने की कोशिश करता है। तो ये फर्स्ट पार्ट के अंदर देखने को हमें मिल रहा है। देखो थोड़ी बहुत सिमिलैरिटीज थी, मैंने बताया केजीएफ के अंदर, ये आपको नहीं भी लग सकती हैं या लग भी सकती हैं, सबका अपना ओपिनियन अपना अपना ओपिनियन है। मैं नहीं कह रहा हूं कि बिल्कुल कॉपी है। देखो थोड़ा बहुत तो होता है ना, जैसे कहा ना कि सेम कॉन्सेप्ट थोड़ा बहुत हो सकता है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। मेन चीज होती है कि हम उसमें एंटरटेन कितना होते हैं। और जब मूवी के अंदर Allu Arjun सर की एंट्री होती है, भाई साहब किलकारियां सीटियां वो अलग से गूंज रही होती है, एक अलग ही एक्सपीरियंस हमारे सामने आता है। तो मूवी के अंदर जो स्टोरी है, लाल रंग की जो चंदन की लकड़ियां हैं उनको एक्सपोर्ट किया जा रहा है इलीगली। अब उसके पीछे काफी सारे लोग लगे हुए हैं, अपना एक सिंडिकेट उन्होंने बना रखा है। तो ये काफी ज्यादा मतलब एक अट्रैक्टिव स्टोरी लगती है, देखो काफी लगता है कि यार गंभीर है, और वास्तव में होती है, बहुत बढ़िया लगी उस उस स्टोरी को देखकर। एक्शन इस मूवी के अंदर जो देखने को मिलते हैं वो भी काफी अच्छे हैं। अब काफी सारे कहेंगे कि यार फिजिक्स, ज्योग्राफी, हिस्ट्री ये सारी ही मिला लेते हैं। देखो यार वो चीजें मत मिला लेना यार, फिजिक्स फिजिक्स वो दो तीन सब्जेक्ट मैंने अलग से बोल दिए। तो मूवी देखने जा रहे हो, एंटरटेनमेंट ढूंढो और वो मिलती है यार सच में। आ, जैसे हीरो की एंट्री होती है, जैसे Allu Arjun की जब एंट्री होती है, एक स्वैग वो जब मारते हैं तो उनका एक तो मतलब उनका एक स्टाइल ही धांसू है, तो वो भाई साहब हमने एंजॉय किया है। वास्तव में जब मूवी चल रही थी इस चीज को तो भाई फुल ऑन एंजॉय किया है। तो मैं नहीं कहूंगा कि ये खराब थी, कोई एक्शन इसके अंदर, एक्शन काफी अच्छे हैं। हाँ, लेकिन जो मूवी की जो लेंथ है वो तीन घंटे, वो काफी ज्यादा है, उसको कम किया जा सकता था क्योंकि अननेसेसरी सॉन्ग है इसके अंदर, कुछ एक चीजें नहीं होनी थी वो इसमें बेवजह से डाल रखी हैं। और एक तरीके का जिन कैरेक्टर्स को कुछ एक कैरेक्टर्स के अंदर आते हैं, लगता है कि यार इनके बारे में थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन हमें और देनी चाहिए, वो चीजें नहीं मिलती हैं। ये मैं अपना पर्सनल ओपिनियन बता रहा हूं कि यार मूवी की जो लेंथ है वो मुझे ज्यादा लगी, क्योंकि यार देखो मूवी खिंचती हुई नजर आती है। मैं यही सोच रहा था यार कितनी ज्यादा लेंथ जा रही है यार इस मूवी की, तो वो कहीं ना कहीं हमें लैग लगने लग जाता है कि यार हाँ अब थोड़ी सी डाउन हो गई है, थोड़ा सा यार प्लीज इसे फास्ट करो, या फिर थोड़ी इसकी लेंथ कम करो, या फिर ये सॉन्ग क्या कर रहा है इस मूवी में, क्यों ऐसे डाल रखा है। तो ये छोटी मोटी छोटी मोटी चीजें अगर इनको सुधारा गया होता तो मूवी काफी ज्यादा होती। ओवरऑल काफी अच्छी मूवी है। सिनेमेटोग्राफी इस मूवी की काफी बढ़िया है। Allu Arjun, जब मैंने कहा कि उनकी एंट्री, उनके एक्शन, उनका जो डांस है वो काफी अच्छा। और एक ये वाला भाई साहब ये अपन का भी है, तो मेरा तो प्रॉब्लम है, मतलब प्रॉब्लम क्या है, एक तरीके की जो आती है ना आदत बनी हुई है। और जब इसका फर्स्ट पार्ट खत्म होता है तो ऐसा नहीं लगता कि हम इसके सेकंड पार्ट का वेट करें या ज्यादा एक्साइटमेंट उस सेकंड पार्ट को लेकर, नहीं, ऐसा नहीं है। ठीक है, जब आएगा उसको हम देख लेंगे, लेकिन इतनी ज्यादा एक्साइटमेंट नहीं बनी है अभी, शायद आपकी बन सकती है। तो ओवरऑल मूवी अच्छी है मेरी तरफ से, इसको मैं देना चाहूंगा 6.5 आउट ऑफ 10। अगर आप लोगों ने मूवी देख रखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी, अगर नहीं देखी तो एक अच्छी है, आप जाकर देख सकते हो। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।